Everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज हम करेंगे class 12 Indian economic development and आज का हमारा टॉपिक है foreign trade under the British rule. यानी जब ब्रिटिश लोगों का राज चल रहा था तो उस वक्त foreign trade हमारा कैसा था। foreign trade यानी बाहर के देशों के साथ ट्रेड करना। तो सबसे पहला पॉइंट है net exporter of primary products and importer of finish goods. यानी इंडिया के साथ उस वक्त क्या हो रहा था, इंडिया जो है प्राइमरी प्रोडक्ट्स यानी रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट कर रहा था, यानी बाहर के देशों में भेज रहा था, और इंपोर्ट क्या कर रहा था, अपने देश में क्या ला रहा था, फिनिश गुड्स, बने बनाए गुड्स। डिटेल में पढ़ते हैं कि कैसा क्या चक्रव्यूह चला था उस वक्त। सो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक टैरिफ पॉलिसी लेके आई थी। डिस्क्रिमिनेटरी का मतलब होता है बायस्ड पॉलिसी, मतलब उनके फेवर में थी वो पॉलिसी और हमारे एक तरह से अगेंस्ट थी वो पॉलिसी। और उस पॉलिसी ने क्या किया, हमारी इकोनॉमी को एक्सप्लॉइट किया, हमारी इकोनॉमी का शोषण किया। तो उसके अंदर उन्होंने क्या रूल्स बनाए ब्रिटिश लोगों ने, tariff free export of Indian raw material, यानी हमारे देश से रॉ मटेरियल ब्रिटेन जाएगा लेकिन टैरिफ फ्री, टैरिफ फ्री यानी बिल्कुल बिना किसी टैक्स के। और साथ में क्या होगा, tariff free import of Britain products in Indian market, यानी हमारे देश में ब्रिटेन में बने हुए प्रोडक्ट आएँगे और वो भी टैरिफ फ्री, उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। यानी दोनों तरफ से अपने को घाटा हो रहा है, हमारा रॉ मटेरियल वो फ्री में लेके जा रहे हैं और साथ में अपने प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं तो वो भी फ्री में लेके आ रहे हैं, कोई टैक्स नहीं। इसकी वजह से क्या हुआ था हमारी indianeconomy के साथ, हमारी इकोनॉमी क्या बन चुकी थी, net exporter of raw material, यानी हम सिर्फ रॉ मटेरियल ब्रिटेन को भेजते थे, जैसे कि रॉ सिल्क, कॉटन, वूल, ठीक है, सारे रॉ मटेरियल हमने फ्री में भेज दिए बिना किसी टैक्स के। और उसके बदले हम क्या बन गए थे, net importer of finish goods, यानी अपने देश में हम फिनिश गुड्स मंगवाया करते थे जो कि ब्रिटेन से बनकर आते थे, जैसे कि कॉटन, सिल्क, वुलन क्लोथ्स। यानी पहले तो हमने रॉ मटेरियल ये सब भेज दिया और फिर इन्हीं रॉ मटेरियल से कपड़े बना के उन्होंने हमको भेज दिया, मतलब हमें कैसे देखो डबल तरीके से लूट रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका monopoly control of India's foreign trade, यानी इंडिया का जो foreign trade है उस पे मोनोपोली थी, यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट का क्या था, पूरा कंट्रोल था, पूरा राज था ब्रिटिश गवर्नमेंट का हमारे देश के foreign trade यानी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पर। क्या करना है, कितना करना है, किससे डील करना है, ये सारा लेना देना ब्रिटिश गवर्नमेंट खुद डिसाइड करती थी। आगे देखते हैं तो क्या होता था, 50% से ज़्यादा हमारा foreign trade किसके साथ होता था, ब्रिटेन के साथ होता था, क्योंकि ब्रिटेन जो के जो लोग थे उनकी जो गवर्नमेंट थी वो हमारे देश को लूट रही थी, इसलिए 50% से ज़्यादा ट्रेड जो है वो अपने देश के साथ करती थी और बचा हुआ जो 40-50% है वो बाकी सब देशों के साथ करती थी। तो ब्रिटेन क्या कर रही थी, रॉ मटेरियल लेके जा रही थी हमारे देश से ब्रिटेन में, ताकि उनकी जो इंडस्ट्रीज हैं उनका काम आसानी से बन सके। और साथ में क्या कर रही थी, अपने देश के बने हुए जो प्रोडक्ट हैं, जो फिनिश गुड्स हैं, वो हमारे देश में, हमारी मार्केट में लेकर आ रही थी। ठीक है, एक तरफ से तो उनको रॉ मटेरियल सस्ते में मिल रहा था और दूसरी तरफ से क्या हो रहा था, उनके फिनिश गुड्स हमारे देश में आके वो बेच रहे थे, उनको मार्केट मिल गई थी, एक बनी बनाई सेटअप मिल गया था सब कुछ। नेक्स्ट पॉइंट है आपका surplus trade but only to benefit the British. हमारा सरप्लस ट्रेड हो रहा था, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसका फायदा किसको मिल रहा था? ब्रिटिश लोगों को मिल रहा था। देखो जब ब्रिटिश का राज था तो क्या था, सरप्लस ऑफ ट्रेड था। ये बहुत अच्छी बात होती है। इसका मीनिंग क्या होता है, जब हमारे एक्सपोर्ट्स ज़्यादा होते हैं, इम्पोर्ट्स कम होते हैं, ठीक है, तब सरप्लस ऑफ ट्रेड होता है। तो ब्रिटिश के लोगों के राज में हो रहा था, एक्सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा हो रहे थे। लेकिन ये जो सरप्लस ट्रेड हो रहा था ये किस रीज़न से हो रहा था, क्योंकि हम रॉ मटेरियल भेज रहे थे उनके देश में, ना कि कोई इंडस्ट्रियल गुड्स या फिनिश गुड्स नहीं भेज रहे थे, हम तो रॉ मटेरियल भेज रहे थे। और रॉ मटेरियल किसी दूसरे देश को एक्सपोर्ट करने का मतलब है हमारी इकॉनमी बहुत बैकवर्ड है, पिछड़ी हुई है। क्यों? क्योंकि भाई हम बेवकूफ़ थे उस वक्त। ठीक है, जो ब्रिटिश ने लोगों ने क्या किया, उस रॉ मटेरियल जो था अपने देश में लेके जा रहे थे, वो हमारे ही देश में यूटिलाइज कर सकते थे उसको, है ना, उस रॉ मटेरियल से कुछ बना सकते थे, लेकिन नहीं, वो अपने फायदे के लिए लेके जा रहे थे रॉ मटेरियल सस्ते में। हमारी इकॉनमी बिल्कुल बैकवर्ड हो गई थी, पिछड़ी जा रही थी। और ये जो ट्रेड सरप्लस हो रहा था ये हमारे देश की ग्रोथ या डेवलपमेंट के लिए नहीं हो रहा था। इससे जो भी पैसा आ रहा था हमारे देश की ग्रोथ या डेवलपमेंट में कहीं नहीं इन्वेस्ट हो रहा था ये पैसा, ठीक है, बल्कि इस पैसे का यूज कहाँ हो रहा था, एडमिनिस्ट्रेशन एंड वॉर एक्सपेंसेस। यानी ब्रिटिशर्स को कोई अगर लड़ाई लड़नी है, वॉर लड़ना है या हमारे देश का एडमिनिस्ट्रेशन संभालना है, ठीक है, तो उन सब का जो खर्चा है ब्रिटिश गवर्नमेंट इसी पैसे से निकाल रही थी। इस जो खर्चे हो रहे थे इतने सारे, इसकी वजह से क्या हुआ, drain of wealth of India, हमारे देश की जो वेल्थ है, हमारे देश का जो पैसा है वो बिल्कुल एकदम होता है ना नाली में जा रहा था, बिल्कुल ब्रिटिशर्स के पास जा रहा था, हमारे देश में उसका कोई यूज नहीं हो रहा था। इससे वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video, please like and subscribe.